जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की मम्ता दीजी से मदद मांगी मुख्यमंत्री दीजी ने बंगाल सरकार ने टीएमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी पीएमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो महिने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा भर चोड का जवाब वोट से देना है पीएमसी ने संदेश खाली की बहनों के साथ जो किया है वो देखकर पुरा देश दुखी है आक्रोशीत है और मैं कह सकता हूँ कि राजा राम मोहनराई की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारणामों के लेकर के अत्यंत दुखी होई होगी क्योंकि इनों ने संदेश खाली में जो किया राजा राम होनराई उनकी आत्मा आज रोती होगी टी-म-सी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेट्यों के साथ दूस साहस की सारी हदे पार कर दी कि जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की ममता दीजी से मदद मांगी उन्हें बदले में क्या मिला मुख्यमंत्री दीदी ने बंगाल सरकार ने टी-म-सी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ती लगा दी बीजेपी के दवाओ में इन सारे नेताओं ने रात दिल लडाई लड़ी माताओ बैनों के सम्मार के लिए लड़ाई लई लाठियां खाई मुसिवते जेली बीजेपी के दवाओ में आखिर कर कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने जुख करके उस आरोपी को गिरबतार करना पड़ा टीमसी के राज में टीमसी का यह अपरादी नेता करीब करीब दो मैने तक फरार रहा कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा क्या ऐसी टीमसी को माप करेंगे क्या माता और बेहनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे के नहीं लेंगे लेंगे के नहीं लेंगे हर चोड का जवाब वोट से दे रहा है आज मंगाल की जनता यहां के मुक्ष मंत्री दीदी से पूछ रही है क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेज खाली की पिडित महिलाओं से भी जादा एहम हो गया है हरे शर्म आनी चाहिए बंगाल के मेरे भाग्यों भहनों मुझे सबसे ज़्यादा हरानी इंडी गड़बंदन के बाकी नेताओं को देखकर होती है इंडी गड़बंदन के बड़े बड़े नेताओं संदेज खाली पर आख कान मुझे गादी जीजी को जो तीन बंदर से ने उन तीन बंदरों की तरह आख कान नाख मुझे सब बंद करके बैट रहे हैं